हेलो दोस्तों S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे ही रहोगे हमेशा। दोस्तों मुझसे काफ़ी कमेंट पर बोला गया था कि सर जी हमें ये बताओ एम्पलीफायर में जो फॉल्ट कैसे निकालते हैं, मतलब अगर उसमें कोई फॉल्ट आ जाता है तो उसको निकालना कैसे सीखते हैं। मतलब कोई फॉल्ट आता है उसमें पता कैसे लगता है कि इस मतलब पूरे सिस्टम में किस कंपोनेंट में फॉल्ट है, मतलब किस सेक्शन में फॉल्ट है, इसमें ये चैनल लगा हुआ है, ये सप्लाई लगी हुई है। तो सबसे पहले हमें जानना होता है पूरा एम्पलीफायर में सिस्टम क्या होता है। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले जो सिस्टम स्टार्ट होता है मेन पावर कोड से होता है ये, जैसे हमारी ये पावर कोड है ये। तो सबसे पहले यहाँ से सप्लाई स्टार्ट होती हुई हमारी दोस्तों सीधा फ्यूज़ पे आती है। देखिए ये जो फ्यूज़ लगा हुआ है यहाँ पे बैक पैनल पे देख सकते हो, ये जो फ्यूज़ लगा हुआ है ये, तो यहाँ से सप्लाई आते हुए सीधा हमारी या तो ट्रांसफार्मर पे आएगी, अगर एम्पलीफायर के अंदर सॉफ्ट स्टार्टर लगा हुआ है इस तरह का तो या तो उसके बाद आएगी, ठीक है। उस पर आने के बाद हमारे जो स्विच होता है ऑन ऑफ का, ये इस पे आती है, इससे जाने के बाद जब हमारी मेन ट्रांसफार्मर पे आती है, ठीक है जी। ट्रांसफार्मर से हमारी अलग अलग सेक्शन में बढ़ती है, जैसे ये हमारा पावर सप्लाई सेक्शन इन दोनों चैनल को चलाने के लिए होता है। मतलब चलाना क्या, इसको भी सप्लाई देनी प्लस माइनस, इसको प्लस माइनस सप्लाई देनी, और ट्रांसफार्मर देता है इस कैपेसिटर वाली सप्लाई को। देखिए यहाँ पे तीन तार लगे हुए हैं, ये यहाँ पे सप्लाई जीरो सप्लाई इस तरह से लगाए गए हैं ये तीनों तार, ये मेन तार हैं। इसी में से दोस्तों कुछ तार इनके ऑपरेटिंग के लिए लगे होते हैं, जैसे यहाँ पे रिले लगी हुई है, इसको रिले को चलाने के लिए यहाँ पे जीरो बारह दिया गया है यहाँ पर, और ऐसे ही यहाँ पे जीरो बारह का एक और कनेक्टर दिया गया है यहाँ पे लगाने के लिए, ठीक है। फिर यहाँ पे है दोस्तों audio board, pre amp board, जिसे प्री एम्प बोलते हैं, इसमें से बारह जीरो बारह के तीन तार गए हैं इसे चलाने के लिए, ठीक है। वो पता कैसे लगता है, क्योंकि चार डायोड जहाँ पे होते हैं और कैपेसिटर होते हैं वहाँ समझ जाओ दोस्तों सप्लाई का यूज़ किया हुआ है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो चार डायोड लगे हुए हैं यहाँ पे और दो कैपेसिटर हैं, बारह जीरो बारह की यहाँ पे सप्लाई का यूज़ किया गया है। ये जो दो रेजिस्टेंस है बारह बारह पे लगी है, प्लस वोल्टेज माइनस वोल्टेज इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ पे आपको चार डायोड मिलेंगे यहाँ पर के, आपको इधर तो नहीं दिखेगा लेकिन इधर आपको दिख सकता है शायद, देखिए ये रही, ये लगे हुए चार डायोड, ठीक है। तो हमारा इनको ट्रांसफार्मर सप्लाई देता है। तो अगर किसी वजह से आपका एम्पलीफायर बिल्कुल डेड आता है, सेट बिल्कुल बंद आता है, तो सबसे पहले आपको फ्यूज़ चेक करना है। फ्यूज़ चेक करने के बाद में दोस्तों आपको देखना है सॉफ्ट स्टार्टर पे लाइन आ रही है नहीं आ रही है। अगर आपके सॉफ्ट स्टार्टर में ऐसी एलईडी नहीं है, कोई बात नहीं है, तो ट्रांसफार्मर को जो वायर जाती हैं, यहाँ पे ये दो वायर जा रही हैं मेन लाइन की, तो इस पर हमें वोल्टेज चेक करनी है 220 वोल्ट पे मल्टीमीटर को लगा के। जैसे आपके पास ये मल्टीमीटर सभी के पास होता है, यहाँ पे 750 वोल्ट एसी पे रख करके आपको वोल्टेज चेक करनी है। जब आपको लगे कि वोल्टेज ओके आ रही है तो ठीक है, नहीं आ रही तो दोस्तों सॉफ्ट स्टार्टर पे काम करना होता है। इसमें काम क्या होता है, या तो फ्यूज़ उड़ जाता है या रिले ऑन नहीं होती है, इन रेजिस्टेंस ख़राब हो जाने की वजह से भी हो जाता है दिक्कत। वैसे इनसे कोई रिले का संबंध नहीं होता है। अगर ये दोस्तों ये सर्किट होता है इसको चलाने के लिए, अगर ये ख़राब हो जाएगा तो ये हमारी रिले ऑन नहीं होगी और हमारा सेट हमारा ऐसा ही रहेगा, हल्का बजेगा, मतलब मज़ा नहीं आएगा क्योंकि वो इन पे लोड रहेगा, इनकी जगह एनटीसी भी लगे हो सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है यहाँ पे हमारी पूरी पावर सप्लाई आनी चाहिए 220 वोल्ट जब हमारे इसमें पावर दे रखी हो, ठीक है। अगर आपने देख लिया भाई यहाँ तक पावर आ गई लेकिन सेट फिर भी ऑन नहीं है, क्योंकि सबसे पहली कंडीशन बनती है सेट की ऑन की। तो जब हमने देख लिया भाई यहाँ पे 220 वोल्ट आ गई, फिर आपको चेक करना है यहाँ पे ये ये जो ये तीन पॉइंट है इन पे अपना जितना भी है साठ जीरो साठ है, एक सौ बीस जीरो एक सौ बीस है, नब्बे जीरो, जितना भी सप्लाई है यहाँ पे आपको सप्लाई चेक करनी है। मल्टीमीटर को वही 200 वोल्ट एसी पे रख के या 750 वोल्ट एसी पे ही रहने देना है, ठीक है जी। उसके पश्चात आपको यहाँ पे फ्यूज़ होल्डर को खोल के देख लेना है, क्या पता फ्यूज़ व्यूज उड़ गया हो, क्योंकि फ्यूज़ उड़ जाता है जब भी दिक्कत हो जाती है, या फ्यूज़ लगे होते हैं इसमें, किसी किसी में होते हैं, किसी में नहीं होते हैं, वैसे कंपनी के हर एक सेट में लगे होते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए इसमें मैं फ्यूज़ दिखा देना चाहता हूँ, इस तरह का आपका फ्यूज़ लगा हो सकता है, इसमें आपको टेस्ट कर लेना है, बीप साउंड आएगा। अगर आपका फ्यूज़ ठीक है, आपने देख लिया कम्प्लीटली फ्यूज़ ओके है हमारा, उसके बाद में ये जो रेक्टिफायर लगा हुआ है इस पर हमें वोल्टेज चेक करनी है, फ्यूज़ से डायरेक्ट हमारी रेक्टिफायर पर जाती है लाइन, ठीक है। हमें जो रेक्टिफायर है इन पे वोल्टेज चेक करनी होता है। बीच में देखिए यहाँ पे सिंबल बना हुआ है साफ साफ, देखिए माइनस माइनस मतलब एसी की लाइन, और यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस है। तो यहाँ पे प्लस माइनस पे हमें फिर वोल्टेज चेक कर लेनी होती है जब ये कन्वर्ट कर रहा हूँ। अगर ये कन्वर्ट नहीं करेगा, शॉर्ट हो जाएगा, तो दोस्तों ये फ्यूज़ बार बार बर्न होने के खतरा रहेगा, मतलब चांसेस पूरे पूरे रहेंगे। तो इनमें से हमारे दोस्तों प्लस पे और माइनस पे वोल्टेज आ जानी चाहिए जब आपका एम्पलीफायर ऑन हो। तो ठीक है, आपने देख लिया यहाँ पे भाई वोल्टेज आ रहे हैं, उसके पश्चात भी एम्पलीफायर ऑन नहीं हो रहा, तो फिर हमें कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक करनी है। आपकी कैपेसिटर पे वोल्टेज आ रही है तो ठीक है, चेक कैसे करनी है, इनके नीचे दो दो पॉइंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे दोस्तों कनेक्टर लगे हुए हैं यहाँ पे सप्लाई के, प्लस वोल्टेज, माइनस वोल्टेज और ग्राउंड। देखिए यहाँ पे माइनस वोल्टेज है, बीच में ग्राउंड है, और यहाँ पे दोस्तों ये प्लस वोल्टेज है। तो यहाँ पे हमें प्लस वोल्टेज, माइनस वोल्टेज और ग्राउंड यहाँ पे चेक करनी होती है कि भाई इस कार्ड के लिए और इस कार्ड के लिए हमारी वोल्टेज जा रही है नहीं जा रही है। अगर यहाँ पे जा रही हैं तो समझ जाइए दोस्तों आपके चैनल वर्किंग में है। अगर दोस्तों चैनल पे जा रही है जब भी ऑडियो नहीं आ रही है, मतलब आपके एम्पलीफायर में कोई लाइट वगैरह लेवल नहीं दे रहा, तो हमें ये चेक करना है ये जो इंडिकेटर है ये ये हमारे किस सेक्शन से जुड़े हुए हैं। तो ये इंडिकेटर जो है दोस्तों ये हमारे सीधे जा कर के यहाँ से सेक्शन से जुड़े हैं, मतलब रिले वाले सेक्शन से। तो ये जो रिले का सेक्शन है यहाँ से प्रोटेक्शन की, पावर ऑन की और ये एम्पलीफायर ऑन की लाइन जुड़ी हुई है। तो ये जो लाइन आती है दोस्तों जीरो बारह का पॉइंट यहाँ पे दिया जाता है ट्रांसफार्मर से ही। और जब ये जीरो बारह अगर लाइन किसी वजह से यहाँ पे मिस हो गई या कोई कनेक्टर लूज़ हो गया या यहाँ पे कोई भी डायोड ख़राब हो गया, तो दोस्तों ये पावर लाइन नहीं आएगी और आपका आउटपुट नहीं मिलेगी, क्योंकि जब तक दोस्तों ये रिले ऑन नहीं होगी जब तक आपका सेट में आउटपुट नहीं जाएगी। तो ये तो हो गया दोस्तों आपके, अगर आपकी सारी वोल्टेज ओके आ रही हो जब भी हमारे आउटपुट में और दोस्तों यहाँ पे पैनल पे कोई भी लाइट नहीं आ रही हो तो।
क्योंकि वो जीरो बारह बंद हो सकती है। अगर आपकी ट्रांसफार्मर जीरो बारह आ रही है फिर भी यहाँ पे सर्किट नहीं चल रहा है तो इस सर्किट में कोई ना कोई एक दो कंपोनेंट ख़राब होगा, आपको चेंज कर देना है, बिल्कुल फिट आपका एम्पलीफायर चलने लगेगा। फिर आ जाती है जी आपकी कमी क्या आपने सब लाइन वाइन सब आ रही हैं, मतलब लाइन आपकी बिल्कुल ओके आ रही है, यहाँ पे लाइट वाइट सब दिखा रहा है, लेकिन वॉल्यूम बढ़ाने पे भी आवाज़ नहीं आ पा रही है, जबकि यहाँ पे आपका कनेक्शन वनेक्शन सब ठीक है, आपने लीड भी ठीक ठाक लगा रखी है, कोई दिक्कत नहीं है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, आपका ये वॉल्यूम ख़राब हो जाते हैं, ये मेन वॉल्यूम ये डैमेज हो जाते हैं। इस वो कंडीशन कब बनती है, जैसे आपका सिस्टम ख़त्म हुआ, मतलब काम ख़त्म हो गया, जैसे आप काम कर रहे हो कहीं पे एम्पलीफायर का, भाई कैसे मतलब समझ आता हूँ, जैसे कि आप प्रोग्राम में से ख़त्म होकर आ गए, मतलब आपने प्रोग्राम कंप्लीट कर लिया, अपना काम ख़त्म हो गया, आपने ख़त्म कर कर के आपने घर पे आ गए। उसके बाद में दोस्तों क्या किया आपने, एक दिन महीने, दो महीने, दो तीन महीने के लिए आपने एम्पलीफायर रख दिया। रखने के बाद क्या होगा, इनमें धूल चली जाती है, ये ये जो वॉल्यूम होते हैं इनमें धूल चली जाने की वजह से इन पर कार्बन जम के अपनी ये लाइन के ट्रैक को काट देते हैं और आपके दोस्तों आउटपुट में कोई वोल्ट मतलब फ्रिक्वेंसी नहीं मिलेगी, मतलब इसे गेन नहीं मिलेगी और आउटपुट में भी गेन नहीं देगा। तो उस कारण से दोस्तों आपके वॉल्यूम ख़राब हो जाने की वजह से ये समस्या बन जाती है। सपोज कीजिए आपने वॉल्यूम भी न्यू डाल दिए, लेकिन आपकी कोई भी फिर भी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं हो पा रही है, मतलब एम्पलीफायर नहीं चल पा रहा। तो वो दोस्तों कमी क्या हो जाती है, जब आपने वॉल्यूम भी चेंज कर दिया लेकिन फिर भी नहीं है, तो क्या होता है दोस्तों, इसकी हमें सप्लाई चेक करनी होती है बारह जीरो बारह की। यहाँ पे बारह जीरो बारह की सप्लाई, जब तक इस पर सप्लाई नहीं जाएगी, या तो आवाज़ बिल्कुल आपकी धीमी आएगी आउटपुट में दोनों चैनल पे, या आपकी दोस्तों आवाज़ आएगी नहीं। ठीक है, ये कंडीशन बता रहा हूँ। अरे बार बार जो प्रोटेक्ट मारता रहेगा एम्पलीफायर, तो दोस्तों ये जो फॉल्ट आता है प्रोटेक्ट मारने का ज़्यादा ज़्यादा, और आपने सभी चीज़ें देख ली फिर प्रोटेक्ट दिखा रहा है जो, तो ये दोस्तों इसका सिस्टम का फॉल्ट होता है। इसमें क्या होता है, हमारी ये आईसी शॉर्ट हो जाती है और यहाँ पे या एक वोल्टेज भी आए तब भी दिक्कत आ जाती है, ठीक है ना। तो आप उस कंडीशन में यहाँ पे बारह जीरो बारह की पूरी लाइन चेक करनी है। जैसे आपने यहाँ पे बारह जीरो बारह लाइन दे रखी है, तो इसमें से अगर आपकी बारह वाला पॉइंट हटाएगा, जीरो बारह ही लगा रह रहा है, तब भी आपके चैनल में प्रोटेक्ट मोड दिखाएगा, ठीक है जी। उसका बाद हमारे यहाँ पे फाइनली काम खत्म हो गया इनका। अब आ जाता है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है एम्पलीफायर प्रोटेक्ट मोड की। प्रोटेक्ट एम्पलीफायर किस वजह से होता है, मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहता हूँ। ये आपका ए जोन है, ये बी जोन है, ये आपका ए जोन बी जोन, ठीक है। मैंने बता दिए दो आपके चैनल लगे हुए हैं। आपका प्रोटेक्ट मोड आ रहा है, सपोज कीजिए इस चैनल में आ रहा है, इस चैनल में नहीं आ रहा है, ये चैनल बिल्कुल ओके बज रहा है, ये हमारा नहीं बज रहा है। अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस चैनल की ऑडियो अलग होती है, इस चैनल की ऑडियो अलग होती है। अब कहोगे कि आपको ऑडियो क्या है सर, ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ। आपका जो भी एम्पलीफायर बोर्ड होता है उसमें दोस्तों जो गेन देते हैं, सिग्नल देते हैं चलाने के लिए, मतलब कोई गेन देते हैं छोटा मॉड्यूल गेनर, तो दोस्तों उससे क्या होता है, हमारा यहाँ से पावर जाती है। पावर तो वैसे यहाँ से आती है, लेकिन यहाँ से एक हल्का सा सिग्नल जाता है और ये सिग्नल को एम्पलीफाई करके ये ट्रांजिस्टर बड़ा कर देते हैं उसको, मतलब ऐसे ऐसे सिग्नल को ऐसे ऐसे बना देते हैं। तो ये दोस्तों क्या काम करता है, अगर इसमें प्रोटेक्ट आ रहा होगा तो प्रोटेक्ट का मतलब होता है कि आउटपुट में डीसी जाने का मतलब। ये रिले आपकी ऑफ है, उस समय में रेड लाइट जली रहेगी, यानी कि इसके आउटपुट में डीसी जा रही है। तो डीसी किस कारण से जाती है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। या अगर ये जो आपकी दोस्तों इनपुट है, इनपुट में भी अगर डीसी मिलेगी तो आउटपुट में भी डीसी ही मिलेगी, क्योंकि एक एम्पलीफायर का काम रहा है। एम्पलीफायर क्या होता है? एम्पलीफायर छोटे सिग्नल को बड़े सिग्नल में बना देता है, बस ये काम होता है। उसको आउटपुट में, इनपुट में अगर डीसी दोगे तो डीसी देगा, इनपुट में दोस्तों एसी दोगे तो एसी देगा। एक तरह से छोटा सिग्नल होता है वो एसी में ही होता है, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ से अगर इसको डीसी जाएगी तो दोस्तों जब भी हमारा इनपुट में डीसी जाने के कारण आउटपुट में डीसी ही निकलेगी, तो प्रोटेक्ट मोड में रहेगा। तो सबसे पहले अगर प्रोटेक्ट मोड आता है तो आपको इनपुट का कनेक्शन काट देना है, मतलब हटा देना है यहाँ से। अगर आपका प्रोटेक्ट मोड में आ रहा है, प्रोटेक्ट मोड में आने का रीज़न यही होता है सबसे ज़्यादा। अगर आपका इससे हटाने के बाद भी आपने एम्पलीफायर ऑन ऑफ करके देखना है, अगर प्रोटेक्ट मोड हटता है तो ठीक है, आपके इस बोर्ड में ये आईसी शॉर्ट हो सकती है। अगर ये नहीं हटा, आपने ये इनपुट चैनल से यहाँ पे से कनेक्शन भी हटा दिया है, फिर भी नहीं हटा, तो आपका ये जो ड्राइवर सेक्शन के दो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, एक नीचे की तरफ एक ऊपर की तरफ होगा, एक यहाँ पे उन्नीस इकतालीस होगा दोस्तों, एक इक्यावन अट्ठानवे होगा। तो इनमें से कोई ना कोई शॉर्ट हो सकता है। अगर ये शॉर्ट नहीं है तो दोस्तों इनमें से आपको कोई ना कोई एक शॉर्ट मिलेगा या सारे ही शॉर्ट मिलेंगे। एक तरफ बावन सौ लगे होंगे दोस्तों, एक तरफ आपको उन्नीस तिरालीस लगा होगा, ठीक है। इसी तरह से आपको चेक करना है, इनमें से कोई ना कोई एक शॉर्ट मिलेगा, वो आप चेंज करके कर दोगे, हंड्रेड वन परसेंट आपका चैनल ओके हो जाएगा। ये दो कमी आती है प्रोटेक्ट की वजह से। अब चलते चलते प्रोटेक्ट हो रहा है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, चलते चलते प्रोटेक्ट कब होता है? जब आपकी सप्लाई कमज़ोर पड़ रही हो, ये कैपेसिटर फूल गए हों, या ये कनेक्टर लूज़ हो, या इस पे जो सप्लाई के कनेक्शन लगे हुए हैं या ये लूज़ हो, और या आपकी वोल्टेज कम आ रही हो, 220 वोल्ट से आपकी 180 या 190 70 ये आ रही हो, तो जब भी दोस्तों प्रोटेक्ट की समस्या बन जाती है चलते चलते अगर प्रोटेक्ट आ रहा है तो। अब दोस्तों बहुत से बोलते हैं सर दोनों चैनल पर प्रोटेक्ट आ रहा है लेकिन चैनल बिल्कुल ओके है, कोई फॉल्ट नहीं है, सारे ट्रांजिस्टर सब ओके हैं, वोल्टेज सब ओके है, फिर भी प्रोटेक्ट आ रहा है दोनों साइड पे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर दोनों साइड पे प्रोटेक्ट आता है तो दोस्तों फॉल्ट रहता है इसका, इस पर पूरी वोल्टेज ना जाने की वजह से बारह जीरो बारह। अब ये मैं दोस्तों बता रहा हूँ इसी एम्पलीफायर का सिस्टम नहीं है, ये सी ए बारह, सी ए एम टी पचपन सौ, एम टी बारह सौ एक, एम टी सोलह सौ एक, यहाँ पे बी एम साठ पचास, दोस्तों बहुत सारे एम्पलीफायर आते हैं डीजे के रिपेयर होने के लिए, उनमें मोस्टली मोस्टली सेम सा ही होता है, बस उसका ये सिस्टम, ये सिस्टम और ये सिस्टम पैनल पे दे दिया जाता है इनपुट आउटपुट पे, बस बाकी सब कुछ सेम ही रहता है दोस्तों, उसमें इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। वो क्लास एच भी होते हैं, ए बी भी होते हैं, ये जैसे ए बी एम्पलीफायर है वो क्लास एच होता है, उसमें मॉसफेट भी लगे होते हैं, ट्रांजिस्टर की जगह मॉसफेट लगे होते हैं तीन चार ड्राइवर सेक्शन के लिए, इसमें ट्रांजिस्टर लगे हुए बस बात वही आती है सेम टू सेम, तो इसलिए आपको वही मेथड अप्लाई करना है जो मैंने आपको बताया है। इसकी जगह दोस्तों आपका आउटपुट आईओ बोर्ड लगा होता है, इनपुट आउटपुट बोर्ड बोलते हैं जिसे, ठीक है।
ये होता है, ठीक है। दोनों में अगर प्रोटेक्ट आ रहा है तो दोस्तों आपका इसी का फॉल्ट होता है। इसमें पचपन बत्तीस आई सी लगी होती है, पचपन बत्तीस आई सी चेंज कर दो, आपका फॉल्ट बिल्कुल क्लियर हो जाता है। तो दोस्तों एम्पलीफायर से रिलेटेड फिर भी आपको कोई क्वेश्चन क्वारी हो तो मैं कमेंट कर देना। काफ़ी सारी वैसे वीडियो हमने बना भी रखी है अपने चैनल पे। और दोस्तों कुछ भी आपके कोई रिलेटेड समस्या रह गई तो हमें कमेंट कर देना, हम वीडियो बनाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छी हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। आज के इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें, खुश रहें।